चुनाव आयोग ने राज्यसभा चुनाव के लिए तारीखों का ऐलान कर दिया है। इस बार हो रहे चुनाव में 12 सीटों के लिए जल्द ही नौ राज्यों में चुनाव होंगे। राजस्थान में कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल के लोकसभा सदस्य चुने जाने के बाद सीट खाली हो गई है, जिसका चुनाव भी इसी दौरान होना है। इस बीच राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष Govind Singh Dotasara बोले कि इस चुनाव में कांग्रेस अपना उम्मीदवार नहीं उतारेगी। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष Govind Singh Dotasara बोले कि भारतीय जनता पार्टी के पास इसको जीतने के लिए प्राप्त बहुमत है, इसलिए कांग्रेस अपना उम्मीदवार नहीं उतारेगी। इससे पहले इसी साल अप्रैल में हुए चुनाव में कांग्रेस ने soniagandhi को राज्यसभा उम्मीदवार बनाया था। साल 2022 के राज्यसभा चुनाव में राज्यसभा की चार सीटों के लिए पांच उम्मीदवार मैदान में थे। कांग्रेस और भाजपा की तरफ से दो-दो उम्मीदवार मैदान में थे, लेकिन निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में सुभाष चंद्र मैदान में आ गए थे, जिसके बाद दोनों ही दलों को क्रॉस वोटिंग का डर सताने लगा था। बीजेपी ने अपने सभी विधायकों को जयपुर बुला लिया था। बीजेपी विधायकों को रिजोर्ट में रखा गया था। इसके अलावा कांग्रेस भी सतर्क हो गई थी। उस समय कांग्रेस में शामिल हुए बहुजन समाजवादी पार्टी के सभी विधायकों को उदयपुर भेज दिया गया था। वहीं ज्योति मिर्धा ने बीते दिनों प्रधानमंत्री narendramodi से मुलाकात की थी। इसके बाद उनका नाम भी चर्चा में आ गया, लेकिन राज्यसभा के लिए भाजपा से कौन उम्मीदवार होगा ये तो वक्त बताएगा। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।